नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कटिंग से पौधे लगाने के बारे में तो आपने बहुत सुना और देखा होगा, आप भी कटिंग से बहुत सारे प्लांट ग्रो करते होंगे। क्या आपको पता है कि आप एक पत्ते से जो हमारे जो जितने भी indoorplants हैं वो नर्सरी में काफ़ी महंगे मिलते हैं, लेकिन आप घर पर ही इनको एक पत्ते से प्लांट को ग्रो कर सकते हैं, ढेरों पौधे बना सकते हो और अपने हज़ारों रुपए बचा सकते हैं, क्योंकि नर्सरी में ये जो पौधे हैं ये काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं। जितने भी पौधे मैं आपको दिखा रही हूँ बहुत ही महंगे मिलते हैं। तो आज मैं दस ऐसे पौधे आपसे शेयर करने वाली हूँ जो एक पत्ते से आप बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो मेरी इस लिस्ट में सबसे पहला आता है सिंगोनियम। दोस्तों सिंगोनियम इतना सुंदर पौधा है, इसके चौड़े चौड़े पत्ते इतने अट्रैक्टिव होते हैं, घर की खूबसूरती को इतना ज़्यादा बढ़ा देते हैं और खूबसूरती बढ़ाते के साथ साथ ये घर की हवा को भी शुद्ध करते हैं। एक पॉजिटिविटी एनर्जी हमारे घर में ये लेके आते हैं। तो एक पौधे से आप बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं और अपने हज़ारों रुपए बचा सकते हैं, क्योंकि नर्सरी में जो पौधा है ये बहुत ही महंगा मिलता है। आपको ये डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का ये प्लांट मिलेगा और आप देख सकते हैं एक पत्ते से एक पत्ता आपको लेना है इस तरह से कोई भी। मैंने कुछ टाइम पहले सिर्फ एक पत्ती पानी में डाली थी और उसमें कितनी अच्छी रूट्स बन गई। तो अपने प्लांट में से आप इस तरह की पत्ती ले लीजिए और पानी में लगा दीजिए, जैसे उसकी रूट्स बने आप मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और पूरा पौधा कुछ दिनों बाद पूरा पौधा तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप दो सौ से ढाई सौ रुपये बिल्कुल बचा सकते हैं। दोस्तों बहुत ही सुंदर प्लांट है, इसको आप अभी लगा सकते हैं। सेकंड जो पौधा है वो है मनी प्लांट। मनी प्लांट हमारे घर के लिए बहुत ही शुभ पौधा है दोस्तों। हमारे घर की नेगेटिव एनर्जी को दूर करता है, पॉजिटिव एनर्जी का संचार करता है, घर में एक बरकत लेके आता है हमारे घर में। तो आप मनी प्लांट को भी इस टाइम पर एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि अभी जैसा आप सभी जानते हैं बारिश का मौसम चल रहा है और इस मौसम में जो प्लांट्स चाहे आप कटिंग से ग्रो करें, चाहे आप पत्ते से ग्रो करें, चाहे आप वैसे नर्सरी से लेके लेके आ लेके लगाएं, तो बहुत ही आसानी से लग जाता है। और मनी प्लांट को भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। मनी प्लांट को भी आप नर्सरी में आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये का प्लांट मिलेगा और जो मैच्योर प्लांट है वो तो और भी कॉस्टली मिलता है दोस्तों। तो मैंने तो बहुत सारे जो प्लांट है वो इस तरह से कटिंग से और एक पत्ते से ग्रो करके बहुत सारे मनी प्लांट बना लिए। फ्री में ही मैं ढेरों प्लांट वो तैयार कर लेती हूँ। कहीं भी आपको मनी प्लांट की, क्योंकि मनी प्लांट तो आपको पार्कों में या कहीं भी मिल जाते हैं, तो वहीं से आप एक पत्ती ले आइए और एक पत्ती को आप इस तरह से पानी में डाल दीजिए, कुछ दिन बाद इसकी रूट्स निकल जाएगी, आप मिट्टी में इसके ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों वो है एग्लोनिमा। एग्लोनिमा जो प्लांट और बेहद ही खूबसूरत प्लांट है, हमारे घर की खूबसूरती को एक चार चांद लगा देता है। आप देख सकते हैं इसके पत्ते कितने अट्रैक्टिव हैं।
कई कलर में ये आता है, मैं आपको रेड एग्लोनिमा दिखा रही हूँ और मेरे पास ग्रीन एग्लोनिमा भी है, दोनों ही वेराइटी है मेरे पास। ये देखिए, ये ग्रीन एग्लोनिमा है, दोनों ही प्लांट बेहद ही खूबसूरत है, बहुत ही सुंदर लगते हैं। आप घर के मेन डोर पे लगाते हैं, घर के एंट्रेंस पे लगाते हैं तो आपके घर की खूबसूरती इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है दोस्तों। ये भी एयर प्यूरिफाई प्लांट है, घर की हवा को शुद्ध करता है, घर में एक पॉजिटिव एनर्जी को ये लेके आते हैं। तो इस तरह के प्लांट आप फ्री में ही एक पत्ते से तैयार कर सकते हैं और अपने हज़ारों रुपए बचा सकते हैं। कितने सुंदर पौधे दोस्तों। अगला जो पौधा है वो है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट तो आप ज़रूर लगाइए दोस्तों, क्योंकि स्नेक प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है। 24 ऑक्सीजन ये देता है, हवा को बहुत ही अच्छे से शुद्ध करता है, बहुत ही फास्ट शुद्ध करता है, आपके घर की एनर्जी को शुद्ध करता है, हवा को शुद्ध करता है। तो ये पौधा भी आप ज़रूर लगाइए और सिर्फ एक पत्ते से ये प्लांट ग्रो हो जाता है। कोई भी पत्ती आप ले लीजिए, तो इस तरह से आप मिट्टी में उसको डाल दीजिए या फिर पानी में ग्रो कर लीजिए, दोनों ही में आप ग्रो कर सकते हो। जैसे इसकी रूट्स बने तो आप उसको मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि ये कुछ टाइम बाद काफ़ी भूसी बन जाता है। काफ़ी मेरे पास जो भी वैरायटी है, दो वैरायटी भी मेरे पास है इसकी। इस तरह से इतना सुंदर लगता है, आप घर के अंदर रखें, घर के बाहर रखें तो आप देखेंगे कि बहुत ही सुंदर पौधा है। इसको भी आप अब एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। अगला जो पौधा है दोस्तों वो है जेड प्लांट। जेड प्लांट हमारे घर के लिए काफ़ी लकी माना गया है, काफ़ी शुभ पौधा माना गया है। इसकी पत्तियां वो इस तरह से गोल आकार की होती है। ये एक सर्कुलेंट प्लांट उसमें आता है जो है, तो इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं। एक पत्ते से जो है ना जेड प्लांट वो बूसी बन जाता है। इस तरह से छोटे से पॉट में लगाया और इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने कितनी सुंदर इसकी शेप दी हुई है। ये किसी भी शेप में आ सकता है। मैंने इस तरह से एक मंदिर जो है वो बनाया हुआ है इस तरह से, और एक टोपियारी टाइप बन जाती है इसकी एक, आप इसको बना सकते हैं किसी भी सुंदर शेप में आप इसको दे सकते हैं। और पूरा जंगल मैंने कटिंग से इसको ग्रो कर लिया एक पत्ते से पूरा। ये बहुत सारी कटिंग्स मैंने लगाई हुई है। एक पत्ते भी अगर इसका आप लगाते हैं तो उसमें भी रूट्स बननी शुरू हो जाती है कुछ टाइम बाद, और आप एक पौधे से इतना ज़्यादा पौधे बना सकते हैं, ढेरों प्लांट बना सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से आप किसी भी कोई भी, जैसे मैंने ये जो है रसोई से मेरा ये टूटा आउट कंटेनर था वही ले लिया और उसमें मैंने ढेर सारी कटिंग्स और पत्तियां लगा दी तो ये ग्रो हो गई दोस्तों। अगला जो पौधा है ये कैलंचो का है दोस्तों। कैलंचो में बहुत ही खूबसूरत फूल आते हैं और इतने खूबसूरत फूल आते हैं कि घर की खूबसूरती बढ़ जाती है, और इसको भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। कैलंचो की मेरे पास दो वैरायटी है, देसी और हाइब्रिड वैरायटी, दोनों ही एक पत्ते से ग्रो हो जाती है। और मेरे पास अलग-अलग कलर में है, मेरे पास है ना दो कलर है, तीन कलर है इसमें जो इसमें फूल आते हैं, पिंक, रेड और येलो, तीन कलर में है मेरे पास और तीनों में बहुत ही खूबसूरत फूल आते हैं दोस्तों। इस टाइम पर इसमें फूल नहीं आ रहे, ये सब जो है ना सर्दियों का प्लांट है, सर्दियों में इसमें बहुत सुंदर फूल आते हैं। लेकिन इस टाइम पर अगर इस प्लांट को आप पत्ते से ग्रो करेंगे तो आने वाले अभी सर्दियों में आपके जो गार्डन में वो ढेरों फूल ये खिला खिलेगा और आपके गार्डन की, आपके घर की खूबसूरती कई गुना बढ़ा देगा, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों। अगला जो पौधा है दोस्तों वो है क्रोटोन।
क्रूटोन की पत्तियाँ इतनी सुंदर होती है, इतनी अट्रैक्टिव होती हैं, देखने में बेहद ही खूबसूरत होती है। तो इस प्लांट को भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना बुसी प्लांट है, कितना बड़ा प्लांट है और एक मदर प्लांट से कहीं भी अगर इसकी एक पत्ती आपको मिल जाती है तो उसको आप लगा लीजिए। कई वेराइटी में आती है, ये भी मैं क्रोटोन ही दिखा रही हूँ, चौड़ी पत्तियों वाला क्रोटोन है। तो क्रोटोन की बहुत सारी वैरायटी आती है और कोई भी वैरायटी की, कोई भी वैरायटी की आप एक पत्ती ले आइए, कहीं से भी मिल जाती है तो उसी पट पत्ती को आप इस टाइम पर ग्रो कर दीजिए। आपका कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि पूरा पौधा तैयार हो जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं, घर की खूबसूरती को चार चाँद लगा देता है ये पौधा। अगला जो पौधा है दोस्तों, ये पत्थर चट्टा का पौधा है। पत्थर चट्टा जो पौधा है ये एक मेडिसिनल प्लांट है, जैसे पथरी वगैरह में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, पथरी को ये बिल्कुल गायब कर देता है, निकाल देता है। तो इसका आप जो है ना, जो इसकी पत्तियों का जूस बनाकर पी लीजिए, पथरी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो ये मेडिसिनल प्लांट है, इसको भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको एक पत्ता लेना है और मिट्टी में इस तरह से दबा दीजिए इसका आगे वाला पार्ट, तो आप देखेंगे कुछ दिन बाद इसमें रूट्स बननी शुरू हो जाती है दोस्तों। तो इसको भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है, इसको भी आप लगा सकते हैं। अगला जो पौधा है दोस्तों, ये है rubber plant. Rubber plant nursery में काफ़ी कॉस्टली मिलता है दोस्तों, बहुत ही महंगा मिलता है। छोटा सा पौधा आपको 300 से 400 रुपये का मिलेगा और आप देख सकते हैं इसको भी आप एक पत्ते से बिल्कुल फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। आपको कहीं भी इसकी एक पत्ती मिल जाती है, कहीं से भी ले आइए और एक पत्ती को ग्रो कर लीजिए। आप देखेंगे कि आपको कुछ दिन बाद ये इतना महँगा पौधा आप घर पर ही सिर्फ एक पत्ती से तैयार कर सकते हैं। तो इस प्लांट को भी अगर आप अभी लगाते हैं तो कुछ टाइम बाद आपका पूरा पौधा तैयार हो जाएगा दोस्तों। बेहद ही खूबसूरत प्लांट है, घर की खूबसूरती इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है इन पौधों से। तो दोस्तों ये ऐसे पौधे थे जो सिर्फ एक पत्ते से आप अपने घर में बहुत ही आसानी से फ्री में ग्रो कर सकते हैं। आपको नर्सरी में पैसे खर्च करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो आप इस, क्योंकि अभी मौसम है ना काफ़ी अच्छा है, जो प्लांट ग्रो करने का, पत्तों से करे या कटिंग से करे, तो इस टाइम पर आप जो है ना प्लांट्स फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। इतने सुंदर सुंदर पौधे आपकी घर की खूबसूरती इतनी ज़्यादा बढ़ा देगा, आपके पूरे गार्डन में ये हरियाली कर देते हैं, आपके घर की खूबसूरती बढ़ा देते हैं दोस्तों। तो कैसी लगी मेरी जानकारी, पसंद आई तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी, तब तक।